आज में आपको दो चीजें ऐसी बताने वाली हों जिनें डालने के बाद आपका बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा एदी गुड़हल का प्लांट है तो इसमें बहुत ज्यादा फ्लॉरिंग होगी और फूल आने लगेंगे आप मेरा ये प्लांट देख रहे हैं इसमें में कई बार फूल ले चुकी हो और फूलों से लज जाता है और देखिए अभी भी इसमें बड़्स बनना फिर से शुरू हो गई है तो आप पतियां भी देख रहे होंगे गिनी चुनी पतियां लेकर इसमें फूल आते रहते हैं तो ऐसी कौन सी दो चीजे में जो डालती ह कि गुड़हल का प्लांट हमेशा फूलों से भरा रहता है कोई साभी फ्लांट हो सकता है गुड़हल का वो चाहे वो देशी हो या फिर हाइब्रेड हो देखिए आप इस प्लांट को देख रहे हैं इतनी सारी इसमें बर्स आ रही हैं हर ब्रांच में आपको बर्स धाले यह साथ में फूल भी आते जा रहे हैं तो मैं बताने वाली हूँ कि आपको इस प्लांट का कैसे ध्यान रखना है और कौनसी दो चीज इंडालेंगे तो आपका प्लांट भी इस तरह से भूलों से भर जाएगा तो तो सबसे पहले तो फ्रेंड करते हैं हम इस प्लां वार बिल्कुल हटा दें और मिट्टी की अच्छी तरह से गुडाई कर लें उसके बाद मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको इस मिट्टी में क्या मिलाना है यह देखिए मैंने मिट्टी की अच्छी तरह से गुडाई कर ली है और साइड से आप इसमें से मिट्टी हलकी एक एक इंच मिट्टी निकाल के और फिर मैं आपको वो फर्टिलाइजर बताऊंगी जो कि मैं डालने वाली हूं तो फ्रेंड्स मेरे पास है ये गोबर की खाद साथी में मैं इसमें थोड़ी सी नीम की खली भी मिला लेती हूं जिससे कि हमारे प्लांट की रूट्स में यद साथी में एक और फर्टिलाइजर बताने वाली हूं जो कि हमारे प्लांट के लिए बहुत जरूरी है तो इसका काम रहेगा कि ये एंपी के से भरपूर है गोबर की खाद और हमारे प्लांट को बहुत अच्छी ग्रोथ देगी आप प्लांट की ग्रोथ देख मी रहें तो से पहली चीज आपको ये कर लेनी है उसके बाद दूसरी चीज है मेरे पास ये लिक्विट सरसो की खली का मस्टरड केक फर्टिलाइजर है तो फ्रेंट से ये थोड़ा सा कंसंट्रेट फॉम में है दो दिन पहले मैंने सरसो की खली को गला दिया था और उसके बाद मैंने इसके पानी को यूज किया है तो इसमें मैं साधा पानी मिलाओंगी थोड़ा सा जिससे कि ये थोड़ा डायलूट हो जाए इसको ज्यादा मात्रा में आपको नहीं देना है सरसो की खली में बहुत अच्छे माइक्र न्यूट्रियंट्स होते हैं जो कि हमारे प्लांट में फ्लॉवर लाने के लिए बहुत ही उपियोगी है तो आप इसका यूज जरूर मन्थ में एक बार करिए तो इस तरह से मैं मिट्टी में इस लिक्विड को भी डाल दूगी तो ये दौनों फटिलाइजर हमारे जो गुड़हल के प्लांट है उसमें भरपूर फ्लॉवर देंगे और बहुत अच्छी ग्रोथ देंगे आप भी इस्तेमाल करके देखिए थैंक्यू